आज मैं आपके लिए भटूरे की रेसिपी लेके आई हूँ। भटूरा तो बहुत पसंद आता है, सबको बहुत पसंद है भटूरे। और जब भटूरे बिल्कुल बाज़ार जैसे मिले, वो जालीदार और इंस्टेंटली बन जाए, तब क्या कहना। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ भटूरे की रेसिपी लेके आई हूँ। जब आप इसे खाओगे तो बिल्कुल बाज़ार वाली फीलिंग आएगी, क्योंकि ये बहुत अंदर से पूरी जालीदार बन के तैयार होती है। ये देखिए, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। और अगर आपको ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ हमेशा चाहिए तो आपको बस एक काम करना है। वो क्या, वो काम क्या है मैं आपको अभी बताती हूँ।
क्विक और इजी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। साथ में जो बेल बटन है उसे भी दबा दीजिएगा, इससे आपको मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा।
तो मैं यहाँ ले रही हूँ लगभग दो कप मैदा। एक कप लगभग 200 ग्राम के बराबर होता है। आप चाय पीने वाला कप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं मेजर करने के लिए। दो कप मैदा के साथ मैं डालूँगी इसमें दो चम्मच भर के दो चम्मच सूजी। मैदा भटूरे में सूजी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इससे इसमें क्रिस्पीनेस आता है। ये मैं पीसी हुई एक चम्मच चीनी डाल रही हूँ और आधा चम्मच इसमें मैं नमक डाल रही हूँ और लगभग आधा चम्मच मैं इसमें बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। अगर आपके पास बेकिंग सोडा ना है तो आप इनो के सैशे भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें एक छोटा सा जो सैशे आता है ना पाउच वाला, वो। और इसी के साथ मैंने इसमें तीन चम्मच घी डाला है। घी डालने के बाद आप इस आटे को थोड़ा सा मल लीजिए एक आध मिनट के लिए। उसके बाद आप इसमें डालिए आधा कप दही। मैंने दो बार दही डाला है क्योंकि मेरा जो मेजरिंग कप था वो one by four, one by four का था। और इसे हमें गर्म पानी से आटे को गूंथना है। पानी बहुत हिसाब से डालिएगा, आटा को गीला नहीं करिएगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिएगा और इसे बिल्कुल इसी तरह से उंगलियों से ही मसल के गूंथना है। और जब आपको लगे कि हम मेरा आटा गूँथ चुका है अच्छे से, तो उसे इसी तरह से 10 से 15 बार हमें पटकना होगा इसको लचीला बनाने के लिए। मैं आपको दिखाती हूँ, अभी ये बिल्कुल लचीला नहीं है, दिख रहा है, ये रबड़ की तरह नहीं घिच, घिंच रही है। तो हमें क्या करना है, इसे 10 से 15 बार अच्छे से पटकना है, बिल्कुल इस तरह से। जितना ज़ोर से आप पटकेंगे ना, उसमें उतना लचीलापन आएगा, उसका ग्लूटेन डेवलप होता है। और ये मैंने 10 से 15 बार पटक लिया है और अब मैं आपको इसे खींच के दिखाती हूँ। ये बिल्कुल लचीला हो चुका है, दिख रहा है ना, ये देखिए बिल्कुल फ्लेक्सिबल हो गया है ये। अब सबसे मेन काम क्या करना है हमें, एक कैसरोल में मैं गर्म पानी डालूंगी। गर्म पानी डालने के बाद एक बर्तन में मैं अपने भटूरे के आटा को रखूँगी। आटा को रखने के बाद मैं उसी कैसरोल में इसमें डाल दूंगी। अगर आपके पास कैसरोल ना हो तो आप कुकर का यूज कर सकते हैं। कुकर में गर्म पानी डालिए, बर्तन में आटा डालिए, उसके अंदर रख के कुकर का ढक्कन बंद कर दीजिए। 20 मिनट के बाद जब आप चेक करोगे ना तो भटूरे के भटूरा का जो आटा है वो फूल चुका होगा और उसके अंदर एक अच्छी सी जाली भी बन जाती है।
मैं आपको दिखाती हूँ, इसके अंदर भी जाली डेवलप हो चुकी है। ये देखिए, जब मैं इसे खींचूंगी ना तो इसके अंदर जाली दिख रही है। तो अब हमें इसकी लोई बनानी है। आप थोड़ा सा हाथ पे तेल घसकर इसकी लोई निकाल लीजिए। इस तरह से लोई निकालना है और लोई को आप रोल कर कर चकले पे तेल लगा लीजिए, थोड़ा सा बेलन पे भी तेल लगा लीजिए और इसे हमें ओवल शेप में बेलना है। बेलते समय आपको ध्यान ये रखना है कि भटूरा जो है वो किनारे से पतला नहीं होना चाहिए, बीच में थोड़ा पतला हो तो चलेगा, हमें रोटी की तरह बेलना है, लेकिन किनारों को थोड़ा मोटा ही रखिएगा। तो ये हो गया। और भटूरे को छानने के लिए जो तेल है वो काफ़ी गर्म होना चाहिए। गरम तेल में ही भटूरे बहुत अच्छे फूलते हैं, तो आप आराम आराम से डालिएगा क्योंकि तेल गर्म होता है तो आपको छींटे पड़ सकते हैं। और ये बिल्कुल अच्छे से फूल जाएगी। और अगर आपको लगे कि मेरा भटूरा नहीं फूल रहा है तो आप क्या करना है, आपको जिस तरफ से फूल फूल चुकी है वहाँ पे आप थोड़ा सा दबाओगे तो ये पूरी तरह से चारों तरफ से ये फूल जाएगी, बिल्कुल इस तरह से और फूल के तैयार हो जाएगी। फूल गई ना, कहीं भी ये ऐसा नहीं है जहाँ से ना फूली हो। इसी तरह से मैं आपको दिखाती हूँ अपने दूसरे भटूरे को भी डालकर, वो भी फूल जाएगी। अगर आप मेजरिंग मेजरमेंट का ध्यान रखोगे तो सारे भटूरे भी फूलेंगे, ऐसी एक भी नहीं हो जो नहीं फूलेगी। ये बिल्कुल ये भी उसी तरह से मैंने इसको बना लिया है। आपको करना क्या है, आपको मेजरमेंट का ध्यान रखना है। मैंने आपको मेजरमेंट अच्छे से बता दिया है। चम्मच जो हम यूज करते हैं, स्पून जो यूज करते हैं, वो जो हम खाना खाते हैं ना, उस चम्मच का मेजरमेंट हम लेते हैं। मैं टेबल स्पून की बात नहीं कर रही हूँ, मैं टी स्पून की बात कर रही हूँ। तो ये देखिए, ये भटूरे बन चुके हैं और इसमें अच्छी खासी जाली भी अंदर बन चुकी है, ये देखिए। और अगर आपको मेरे छोले की रेसिपी चाहिए, अमृतसरी पिंडी छोले की रेसिपी, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर दे दूँगी, आप उसे चेक कर लीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और लाइक करना नहीं भूलिएगा।